नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से अंकित गुपता जी के यूट्यूब चैनल पर मैं अंकित गुपता करता हूँ आप सभी का स्वागत सुप्रभात सभी को सस्यकाल आदाव राधे राधे और जैसी अराम तो चलिए बिना किसी देरी के करते हैं हैं जिसमें मैंने इंक्लूड की हैं तो आज के सेशन में पूरा एक घंटे आपको बहुत कुछ मिलने वाला है बहुत कुछ आज आपकी नॉलेज इंक्रीज होने वाले इन छुट्टियों में आप ऐसा कुछ सीखेंगे जो कि आपने अभी तक नहीं सीखा तो जब एक्ज को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब कर लीजेगा इसकी लिंक आपको कॉमेंट बॉक्स में मिल जाएगी इसके अलावा फेस्बुक पेज का जो नाम बनता है वो बनता है जीके वेदस इस पेज को भी आप लाइक कीजे बहुत सारी अपडेशन और बहुत सारे जी के पोस्ट आपको यहाँ पर मिलेंगी इसके लावा टेलीग्राम चैनल का नाम है अंकित गुपता जी के जितनी भी पीडियेफ हैं और दूसरे स्टडी मटेरिल हैं वो आपको टेलीग्राम चैनल से मिल जाएंगे और इन सभी के लिंक आपको कॉमेंट बॉक्स में पि अभी मैने लागा है समुदर को अभी तो पूरा आस्मान बाकी है यह बहुत ही बहुतनी मोटिवेशनल कोट है सुभा की सुरुआत इससे बहतर हो ही नहीं सकती है इसके अलावा इन्होंने मुझे भी thank you बोला है, यह मेरे एक regular student है और काफी लंबे समय से मेरे साथ जुड़े हैं, इन्होंने thank you बोला है for providing online sessions once again on your YouTube channel, क्योंकि अब हमने अपना खुद का ही YouTube channel यहाँ पर बना लिया है, ताकि आप सभी की जो knowledge है, आप सभी की जो study है, वो किसी and two times in railway and I am sure that this time I definitely selected in the exam, यह मेरे regular student है, काफी लंबे समय से मेरे साथ यहाँ पर study कर रहे हैं और यह चार बार SSC के mains के लिए select हो चुके हैं और दो बार railway के exam को भी उन्होंने qualify किया है, लेकिन जल्द ही definitely यह किसी ना किसी exam में select हो जाएंगे, मेरी मेरा अशिरवाद आप सभी के साथ है, योगेस जी के साथ है, आप सभी के साथ है, तो चलिए बिना किसी देरी के, सेशन में क्या क्या रहने वाला है, सबसे पहले motivational quote, वो तो हमने यहाँ पर discuss करी लिया है, योगेस जी का, इसके बाद हम लोग करेंगे previous class का revision as usual, जैसा हम प्रती दिन करते हैं, मैं नया सीखने से पहले पुराने को revise करते हैं, ताकि नया सीखने पर पुराना हमें ना भूले, इसके बाद हम लोग latest current affairs MCQ को discuss करेंगे, static quote is as usual होगा, फरवरी मन्त को revision यहाँ पर बना रहेगा, आज एक नया section add किया गया है, वो है latest brand ambassador list 2020, तो यहाँ पर कुछ important updates आपको यहाँ यह list आपको पसंद आएगे, आप सभी की demand थी की नहीं थी, एक बार यहाँ लिकर बताइए, latest brand ambassador है, बहुत सारे विध्यारतियों ने बोला था, और भी बहुत सारे लोगों ने बहुत कुछ बोला हुआ है, लेकिन गंटे के session में क्या-क्या सामिल किया जाए, लेकिन प्रत इसी देरी के previous class के revision को करते हैं, शुरू, जैसा हम प्रती दिन करते हैं, वैसा ही आज करेंगे, सबसे पहले GDP के production को एक बार फिर से read करेंगे, UN के द्वारा 4.8% प्रतिशाथ, World Bank के द्वारा 1.5% से लेकर 2.8% के बीच में, क्रिसल भारत की credit rating agency है, credit rating information services of India limited, this is the complete full form of क्रिसल agency, यह भारत की सबसे पहली और भारत की सबसे बड़ी rating agency आपकी बनती है, Goldman Sachs के अगरा हम लोग बात करते हैं, 1.6%, Moody's के द्वारा 2.5%, IMF के द्वारा 1.9%, SNP global ratings 3.5%, no more agency, minus में prediction किया है, minus 0.5%, India ratings ने 3.6%, Fitch investment solutions ने 4.6% और Fitch ratings ने 2% को यहाँ पर credit किया है, SVI की EquiRap report की बात कर लेते हैं, तो पहले जो production था 2.6% अब इस production को यहाँ पर घटा कर कर दिया गया है, 1.1% याद रिखेगा, exam के point of view से यह यहाँ पर important बनता है, इसके बाद Barclays के अनुसार यहाँ पर 0.8% का production GDP के लिए किया गया है, कल की class में हम लोगों ने बहुत सारी cities के निकनेम्स यहाँ पर discuss किये थे, तो आज उन निकनेम्स को हम लोग क्या कर लेंगे, यहाँ पर revise कर लेंगे, UP की बात करते हैं, उत्तर प्रदेश के कुछ प्रिषद सहरों के कल निकनेम discuss हुए थे, तो जितने भी विध्यार्ती class को देख रहे हैं, एक बार इसे revise आपको चीज़ें याद हो जाएंगी, यहाँ पर समझने जैसा कुछ भी नहीं है, समझने जैसा कुछ भी नहीं है, यहाँ पर चीज़ों को याद करना है, आगरा में ताज महल मौझूद है, जिससे साय जहाने बनवाया था, इसलिए city of ताज कहा जाता है आगरा को, ताज महल आपका युनेसको की वर्ल्ड हेरिटेस साइट में भी आपका सामिल है, क्या मुझे कोई ये विध्यारती बता सकता है कि ताज महल को युनेसको की विश्य विरासत सूची में कब सामिल किया गया था, किस वर्ड सामिल किया गया था, अगर हाँ, तो टाइप कीचे comment box मे प्रियागराज की बात करते हैं संगम शिटी भी इसे कहते हैं क्यूंकि यहाँपर तीन नदियों का संगम है, गंगा, यमना और सरस्वती ये तीन नदिया हैं जो कि आपके आपकी मवजुद हैं इसलिए आपके अलाभाद को संगम भी कहा जाता है और इसे देवों का घर भी कहा जाता है Adobe of God or City of Prime Ministers भी प्रयाग राज को कहा जाता है, प्रयाग राज का प्रोनटानाम अलहाबाद है और यहाँ पर साथ प्रधान मंत्री ड्रेक्ली या इनडिरेक्ली अलहाबाद सहर से ही जुड़े रहे थे, इसलिए इस city को the city of prime ministers के नाम से भी जाना जाता है next कानपुर की यहाँ पर बात कर लेते हैं तो कानपुर की अगर हम लोग बात करते हैं इससे उत्तर भारत का मैंचेस्टर कहते हैं मैंचेस्टर of North India केसे कहा जाता है तो कहा जाता है आपका कानपुर सहर को लेधर city of india कैसे कहा जाता है कानपुर सहर को कहा जाता है लेधर का कारोबार चमडे का कारोबार यहां पर काफी प्रसिद्ध हाए और भारत का मैंचेस्टर कहा जाता है एहमदाबाद city को अगर आप से यह पूछा जाता है कि south India का manchester यानि कि manchester of south indeedia तब आपका अंसर क्या होगा जरा मुझे जल्दी से टाइप करके comment box में बताइए लखनु सहर की बात करें गोमती नदी के किनारे यह मौझूद है और कानपुर सहर आपका गंगा नदी के किनारे आपका मौझूद है अपडेट कर लीजेगा आगरा सहर किस नदी किनारे है य इंडिया के नाम से मेरट सहर आपका प्रसिद है क्योंकि मेरट के बल्ले काफी प्रसिद है तो जो भी आपकी खेल सामगरी होती है उसके निर्मान के लिए मेरट काफी प्रसिद है इसलिए मेरट को स्पोर्ट्स कैपिटल ऑफ इंडिया भी कहा जाता है तमिलनाडू के बा कहा जाता है कोईमबर्टूर की बात करते हैं तो मैंचेस्टर आफ साउथ इंडिया कहा जाता है मैंचेस्टर आफ इंडिया एमदाबाद सिटी मैंचेस्टर आफ नॉर्थ इंडिया तो कानपूर सिटी और मैंचेस्टर आफ साउथ इंडिया तो हो जाएगी कोईमबर्टू इसे Engineering City of India के नाम से भी जाना जाता है, नीलगिरी को Blue Mountains, Mudrae City को City of Festivals और Trunail Valley City को City of Paddy Fields भी कहा जाता है यहां तक सारी बाते स्वंज में आती चल रहे हूं तो यस लिख के बता दीजेगा और सेशन को Like कर दीजेगा भाईया, बहुत सारी जानकारी खटा करनी पड़ती है, रातो रात काम करना पड़ता है, पीपीटी तैयार करनी होती है, हिंदी में भी तैयार करनी होती है, इंग पर रिवीजन करेंगे, लोटस टेंपल यहीं पर मौजूद है, कुत मिनार यहीं पर है, जावा मजज़ यहीं पर है, इंडिया गेट यहीं पर है, लाल किला, हमायू का मगबरा, पुराना किला, जंतर मंतर, लोटस टेंपल तो बता ही दिया, लक्षमिनारायन मंदिर, अक सबसे वड़ा थोक मसाला बाजार है तो एसिया का लारजेस्ट होलसेल स्पाइस मारकेट तो हो जाएगा खारी बावली याद रखेगा सुलब इंटरनेशनल संग्राले की बात करते हैं दुनिया का सबसे वड़ा सोचाले संग्राले भी है यह भी आपका दिल्ली में मौजू करा हम लोगों ने एक ट्रिक डिसकस की थी एक बार रिवाइस कर लेते हैं ताकि आप लोग भूल ना जाएं और ट्रिक को याद रखें यहाँ पर तो ट्रिक क्या थी कि तमिलनाडू के पिरसे द लोक निरत्यों को हम लोग कैसे याद करेंगे तो मैंने इसके लिए आपको कुम से मिलो भरत जाओ और तुम पुलकित और कुमकुम से मिलो तो भरत तुम पुलकित और कुमकुम से मिलो अगर आप यह लाइन याद रखें तो याद रखेंगा भरत से याद रखेंगा भरत नाटियम तुम से याद रखना है तमिलनाडू भरत से भरत नाटियम तुम कॉन से mcqs को हमें यहाँ पर revise करना है ग्रह मंत्राले ने एक advisory जारी की है एक notice जारी किया है जिसके तेहत उन्होंने किस app को एक असुरक्षित app बताया है ministry of finance ministry of home affairs issued an advisory calling which app as unsafe तो मैंने आपको कल यह बताया थे कि इस app की users का data एक एक रुपए में dark web पर बिक रहा है इसलिए यहाँ पर home affairs ने एक advisory जारी की थी इस app का नाम है zoom app क्या है इस app का नाम zoom app next question कौन सा app मातर 13 दिनों में दुनिया का सबसे अधिक download किये जाने वाला app बन किया है which app has become the world's highest downloaded app in just 13 days सही जवाब बनेगा आरोगे से तो यह तीसरी वार प्रिसन यहाँ पर discuss हो रहा है लेकिन मेरा दावा है कि अब यह प्रिसन आपको नहीं भूलेगा अगर exam में आता है तो definitely आप इसका answer कर पाएंगे 15 April को किस year में Titanic उत्री Atlantic महा सागर में जो जहाज है वो डूब गया था Titanic sank into North Atlantic Ocean on April 15 in which year options आपके सामने है 1912 में Titanic जहाज डूबा था Titanic जहाज की image आपके सामने है Titanic जहाज की बात करें तो Titanic जहाज अपनी पहली यात्रा पर Southampton England से निकला था America के New York City के लिए आप यहाँ पर देख सकते हैं कि England के Southampton से निकला था और इसे पहुचना था America के New York City में लेकिन आप यह जगह जहाज यहाँ पर देख रहे हैं जहाँ पर Titanic जहाज आपका डूबा है वो जगह आप सभी के सामने आपको यहाँ पर नाजर आ रही होगी और यहाँ पर जाकर यह जो जहाज है वो आपका डूब गया था तो Titanic England से New York अमेरिका की यात्रा पर था 1912 में याद रखेगा 15 अपरेल का दिन था जब दुनिया का उस समय का सबसे वड़ा जहाज डूब गया था आगे बाद करते हैं अगले प्रुसन की कल हमने स्टेटिक में एक कोशन रिवाइस किया था कि किस वर्स ऑपरेशन मेगदूद भारती सेना के द्वारा संचालित किया गया था इन विच यह और ऑपरेशन मेगदूद वास कंड़क्टेड वाई इंडियन मिलिटरी करेक्ट आंसर बनता है 1984 उप्रेशन मेगदूद का जो कोड़ नेम है जो कि जम्मू कस्मीर के किस चेट पर कबज़ा करने के लिए छलाये गया था किस जीतने के लिए लेज इय झालायी तो कल ही मैं ने आपको बता था सियाचर LEGO को जीतने के लिए चलाय गया था सियाचिन ग्लेशियर दुनिया का सबसे उच्छा योद छेत्र भी है ये भी मैं आपको बता चुका हूँ तो इसको भी अच्छे से आद रखेगा कि दुनिया का सबसे उच्छा जो योद छेत्र बनता है वो आपका बनता है सियाचिन ग्लेशियर इसकी लोकेशन भी आप वि Union territory के कुल कितने जले हैं दो जले आपके बनते हैं ले और कारगिल याद रखेगा और लगदाक की जो राजधानी बनती है वो ले बनती है कारगिल जरा मुझे जल्दी से टाइप करके comment box में बताईएगा यहां पर जो वर्दमान में governor बनते हैं उनका नाम क्या बनता है एक ब 17 दिसंबर 1961 को किस operation का सुबारंब हुआ था प्रधान मंत्री जवालाल नहरू ओर्डर्ड अ मिलिटरी इंटर्वेंशन फॉर दी लिबरेशन ओफ गोवा एंड लॉंच विच ऑपरेशन ऑन 17 दिसंबर 1961 करेक्टान से हैं प्रबंता है operation विजे operation विजे दोबारा भी चलाया गया था 1999 में कारगिल जंग के दौरान पाकिस्तानियों को खदेरना था तो हमने यह operation आपका दोबारा भी आपका चलाया था तो यह operation विजे दोबार आपका हुआ है अगर आप से एक्जा में पूचता है कि कारगिल विजे दिवस कब मनाया जाता है तो आपका जवाब क्य पाकिस्तान में 1971 1971 की जंग में और तारीक थी आपकी 4 दिसंबर इसलिए 4 दिसंबर को भारती नेवी दिवस भी आपका मनाया जाता है तो इस परकार किस तारीक को गोवा मुक्ती दिवस मनाया जाता है गोवा लिबरेशन डे किस तारीक को सेलिबरेट होता है तो 19 दिसंबर को राज का दरजाव मिला था 1987 में और तारीक थे आपकी तीसमाई भारत का सबसे छोटा और पचीसमा राज उस समय बना था गोवाई स्टेट अगला प्रिशनर क्रिसी मंत्राले ने खाद्यान के परिवहन की सुधाक लिए कौन सा आप आपका लॉंच किया है विच आप हैस पिन लॉन्च भाई दी एन्डिकलचर मुनीस्टरी को फैसलिटे ट्राश्पोटेशन आप थी फूट ग्रेंस कली मैं ने बताया था किसान रत अगला प्रिस्नर उससे पहले हमारे अग्रिकल्चर मुनीस्टर का नाम है नरंदर जिंग अगला प्रिसन भारती वर्ल्ड वाल्ड लाइफ फंड के राजदूत की रूप में किसे न्यूक्ति किया गया है। अगला प्रिसन भारत इंस्टा पे एक यूपी आधारत भुक्तान प्लेटफॉर्म है जिसे किन संस्थाओं के द्वारा संइक्त रूप से लौंच किया गया है। भारत इंस्टा पे इस यूपी आई पेमेंट बेस प्लेटफॉर्म लाउंच जोएंट के वाई विच अमंग आप दीज इंडिटीज करेक्ट आंसर बनता है। BSNL और SBI, BSNL और SBI, SBI वही बैंक है जिस बैंक में PM Care Fund का जो पैसा है वो आपका जा रहा है। और SBI वही बैंक है जिसके तहत आयोध्या में जो आयोध्या मंदिर के निर्माण के लिए आयोध्या में राम मंदिर निर्माण के लिए जो ट्रस्ट बनाया गया है। उसके लिए भी चंदे के लिए जो चंदे के लिए जो अकाउंट ओपन किया गया है वो भी स्टेट बैंक में ही ओपन किया गया है। UPI का फलफ़ा मनता है Unified Payment Interface यह आपका NPCI यानि की National Payment Corporation of India का आपका प्रोड़क्ट बनता है। IMF यानि की International Monetary Fund के द्वारा Asian Continent की यानि की Asia महादीप की जो GDP Growth प्रडिक्ट की गई है वो कितने परसेंट प्रडिक्ट की गई है जीरो परसेंट अगला प्रसन है। दुबाई इस्थित Cricket Academy Crick Kingdom के Brand Ambassador Group में किसे न्युक्त किया गया है। इन में से कोई नहीं करेक्टान से आपर बनता है रोहित सर्मा आप्शन में नहीं है। इसलिए आपर सही जवाब बनेगा रोहित सर्मा केल राहुल का कल ही आपका जन्म दिन भी था। कितने लोगों ने इनको विश किया है जरा मुझे बताईएगा। या कहीं भी विशिंग वाली जो पोस्टों से लाइक किया है। ठीक है। और कितने लोगों को यह जानकारी थी। चलिए अगला प्रिसमें। दोहजार बाइस में चौथे एशियाई पैरा खेलों की मेजबानी के लिए कौन सा देश से निर्धारित हुआ है या चुना गया है। विश कंट्री इस सेट टू होस्ट इफोर्थ एशियन पैरा गेम्स इन टुथाज़न एं टुथाज़न एं टुविन्टी टू। करेक्टान से आपर बनता है चाईना और यहाँ पर जो मसकट चुनी गई है वो एक पक्षी चुनी गई है एक बर्ड चुनी गई है जिसका नाम है फेई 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 और हांगजू नाम का जो सहर है वहाँ पर 2022 में ये शियन पैरा गेम्स आपके आउज़ित किये जाएंग 2024 में होने वाले Olympic Games कहा आउजित किये जाएंगे? तो 2024 के Greece में Kalin Olympic Games आपके Paris, France में आउजित किये जाएंगे और 2028 में होने वाले Summer Olympic Games लास एंजेलेस, अमएरिका में आउजित किये जाएंगे जबकि 2-2 साल के gap पर होने वाले Winter Olympics जो कि Summer Olympics के 2 साल के gap में होते हैं 2022 में जो Winter Olympics होंगे वो चाइना बीजिंग में होंगे, जबकि 2026 के Winter Olympics, Milano, Cortina, ये टली का एक सहर है, यहां पर आयोजित किये जाएंगे, 2020 में होने वाले Tokyo Olympic Games, अब 2021 में होंगे, कोरोना महामारी को देखते हुए, अगला प्रिशन, केरेना, सोरी, कोरोना से कैनरा हो गया, कैनरा बैंक का भारत के किस सहर में प्रधान का रहा है, आपका मौझूद है, कैनरा बैंक has its head office in which city of India, वडोधरा, New Delhi, Mumbai, Bangalore, इन में से कोई नहीं करेक्टान से आपर बनता है, बैंगलूरू, बैंगलूरू के चार निकनेम भी बनते हैं, पहला है इसपेस सिटी आफ इंडिया, बिकाज बैंगलूर में ही भारत की स्पेस एजनसी, इसरो, इंडियन स्पेस सर्च और्गनाशन का headquarter भी आपका मौझूद है, इसलिए स्पेस कैपिटल आफ इंडिया या स्पेस सिटी आफ इंडिया तो बैंगलूरू, गार्डन सिटी आफ इंडिया बैंगलूरू, आइटी कैपिटल आफ इंडिया बैंगलूरू, सिल्कन वैली आफ इंडिया बैंगलूरू, एक से यहई पर मौझूद्र है यस बैंग का हैड को यहीं पर मौझूद है नवाड का यहीं पर बात करते हैं तो बढ़ोदरा को यहाद कर लीजेगा आसाने सीयात हो जाएगा पर नेसल बैंक की स्थापना 1894 में हुई थी मुंबई में जो इतनी भी बैंक है वो मैंने आपके आपके आपर बता ही दिये हैं अगला प्रिस्म जिम कॉर्बेट नेसल पार्क इस राज्य में स्थित है आप सभी के सामने हैं सही जवाब बनता है उत्तरा खंड उत्तरा खंड मे जाने की हम तेंद वा अफगानिस्तान का राज्टी पसू भी आपका बनता है भारत में हैमेस नेसल पार्क जो की भारत का लार्जेस नेसल पार्क है जो की आपका लग्दा की यूनिन टेरिटरी में मौझूद है वहाँ पर आप स्नों लैपड को काफी बड़ी संख्या मे देख सकते हैं जबकि उट की बात करते हैं केमिल की बात करते हैं तो यह राजिस्थान का राज्टी पसू है केमिल के साथ साथ उट के साथ साथ वहाँ पर चिंकारा भी राज्टी पसू आपका बनता है एशियाटिक लाइन की बात करते हैं एशियाई सेर यह गुजरात का राज की पसू है और गिर नेसल पार्क में बहुत या देखा जा सकता है एशियन एलिफेंट की बात करते हैं किरल और जहरकन राज का जो इस्टेट अनिमल बनता है वो बनता है आपका एशियन एलिफेंट नेक्स्ट पालन किस करांती से संबंदित है और कि इसी कल्चर एश रिलेटेट टू विच आप टी फॉलूइंग रेविलूशन सब्सक्राइब आप सबी के सामने है ग्रीन रेवलूशन रेविलूशन ब्लैक रेविलूशन ब्लू रेविलूशन इनमें से कोई नहीं सही उनकी लीडर्सिप में जिन्हें भारत में ग्रीन रेविलूशन का जनक कहा जाता उनकी लीडर्सिप में ग्रीन रेविलूशन को शुरू किया गया था और मैक्सिको कंट्री से हम लोगोंने हैच वाई वी सीट्स मंगाये थे हैच वाई वी सीट्स मंगाये थे यानि कि करांती के जनक बनते हैं नौर्मन बार लोग नाम याद रखेगा इन्हें आगे चलकर विश्व सांती का नोबोल भी दिया गया था अगला प्रिसन ग्रीन फिल्ड इंटरनेशन स्टेडियम किस राज में इस्तित है तो यह तुरी वनंद प्रम में यह इंटरनेशन स्टेडि अलग लग समय में जब फसल की कटाई होती है तब आपका यह फैस्ट्वल आपका मनाया जाता है तो जब इसे अपरेल के आसपास के महिने में मनाया जाता है तो इसे हम लोग कहते हैं बोहाग भी हूँ या रोंगाली भी हूँ इसके अलावा अक्टूवर के महिने में जब कि लोक निरत्य बंते हूं, उनको याद रखने के ट्रिक मैंने कल भी आपको बताये थी, आज में केवल इस ट्रिक को आपको रिवाईज यहां पर कराऊंगा, असम की बहु, यह मैं पहले भी बता चुका हूं, असम बिहु, तो असम की बहु और बेगम रंभा भोरताल गई, भोरताल नाम का अलोक निरत्य भी आपका असम में होता है, आगे बात करते हैं तो ये कलकी आपकी नियूस है, मैंने कलकी नियूस में आपको बताया था कि इंडिया, अमेरिका और इजराईल साथ मिलकर यहां पर कुरोणारस्ट की वैक्सीन बनाने पर काम कर रहे हैं, और जो information है वो share कर रहे हैं इसके लावा मालगाड़ी है जिसका नाम है अनिपूर्णा इसने 50 गंटे से भी कम समय में 1634 क्लिमीटर की दूरी तै करके तिहास रच दिया है क्योंकि इतने कम समय में किसी भी मालगाड़ी ने इतनी लंबी दूरी तै नहीं की थी अगर स्वास्त मंत राले की हम बात मानें तो भारत के 325 जिलो में कोई भी कोरोना वारस का मामला नहीं है राजस्तान राज ने ये दावा किया है कि उनका राज रैपीड परीक्षन करने वाला देश का पहला राज है बहुत तेजी से परीक्षन करने वाला भारत का पहला राज है और United Kingdom यानि कि ब्रिटेन ने 7 मही तक लोगडाउन का विस्तार कर दिया है हमारे देश ने 3 मही तक लोगडाउन का विस्तार कर लिया है पूल परीक्षन शुरू करने वाला उत्तर प्रदेश का पहला भारत का पहला राज उत्तर प्रदेश बन गया है कोरोना वारस के नमूनों को यहा पर कुरोना मिलता है या कुरोना वारस पॉजिटिव मिलता है तब ही जाकर बाकित के तीस जो नमूने उनको टेस्ट किया जाएगा अगर नहीं मिलता है तो इसका सीधा सा अर्थ हो गया कि इन तीसों के तीसों कुरोना वारस के सेंपल्स में कोई भी कुरोना पॉजिटिव म याद रखना ही आपको current affairs और general awareness में सफलता दिला सकता है, कितने लोग मेरी इस बात से सहमत हैं, yes लेकर बताईए, यहां तक सारी बाते समझ में आई हो, yes लेकर बताईए, और session को like कर दीजिए, अगर अभी तक like ना किया हो, तो like कर दीजिएगा, अब fresh MCQs आप सभी के सामने हैं, तो बिलकुर ready हो जाईए, इनका answer करने के लिए, पहला question आप सभी के सामने ये रहा, कि किस airline ने अपने यात्रियों के लिए दुनिया का पहला COVID-19 रख्त परिक्शन सुरू किया है, जो कि 10 मिनिट में परिणाम देता है, which airlines launch the world's first COVID-19 blood test for its passenger, which gives the result in 10 minutes, तो दुनिया की पहली airline से जो की यात्री होंगे, वो जैसी अगर इस विमान में चड़ना चाहते हैं, तो आदी घंटे वहाँ पहले पहुँच जाएंगे, उनका पहले क्या होगा, टेस्टिंग होगी, 10 मिनिट में उनका परिडाम है या result है, जो लोग positive होंगे, उनको नहीं चड़ने दिया जाएगा, जो लोग नहीं होंगे, उनको आसानी से चड़ने दिया जाएगा, तो 10 मिनिट के अंदर Corona Virus का यहाँ पर पता लगा सकता है, तो दुनिया का पहला first COVID-19 blood test, किस airlines ने launch किया है, जो की 10 मिनिट में प्रणाम देता है, तो Amirats, Amirats Airlines, आपने United Arab Amirats का नाम सुना होगा, तो यह Arab Amirats की ही यह airline है, याद रखना है, वहाँ की एक government airline से है, और government वहाँ की सबसीड़ी एक airline से यह बनती है, तो United Arab Amirats की जो airline बनती है, Amirats, उनके द्वारे से launch किया गया है, अगला प्रिशन, भारत की अमूर्त साइंस किरतिक विरासत की रास्टिय सूची का सुबारंब किस ने किया है, हुलोंज, National List of Intensible Cultural Heritage of India, थवरचंद गहलोत, जो की हमारे सामाचिक न्याय और अधिकारता मंत्री है, सोशल जस्टिस मिनिस्टर है, सेकेंड ऑप्शन है, रमेश पोक्रियाल निशंग, जो की हमारे HRD मिनि सांस्कृतिक मंत्राला देखते हैं, तो यहां पर एक सब्द यूज हुआ है, कल्चरल, यानि कि सांस्कृतिक विरासत की रास्टी सूची, जो की अमूर्त है, अमूर्त या इंटेंजिवल ऐसी असिट्स को कहा जाता है, ऐसी चीजों को कहा जाता है, जिनको हम छू नहीं स सकते हैं, यह हम लोग देख नहीं सकते हैं, जैसे कि प्रसन्ता, चार मई को लॉकडाउन खत्म हो जाएगा, आपकी प्रसन्ता विल्कुल साथ में आस्पान पर होगी, लेकिन क्या आपकी प्रसन्ता, आपकी खुशी को यहां पर देखा जा सकता है, उसे चुआ जा सकता है नहीं उसे केवल feel किया जा सकता है तो ये intensible हुई तो intensible cultural heritage की जो list है हाली में जारी की है किसने हमारे संस्कृति मिनिस्टर यानि की cultural minister पहलात सिंग पतेल जी ने अब भारत में total कितने आपके cultural heritage elements बनते हैं याद रखेगा भारत में total 13 cultural heritage elements बनते हैं इंडिया से और इनको UNESCO की list में भी सामिल किया गया है UNESCO को platform बनता है United Nation Educational Scientific and Cultural Organization जैसा इसका नाम है वैसा ही है इसका काम है कि पूरी दुनिया में heritage और जो विरासत है उसको संभालने का जिम्मा है इस particular organization का है इसका headquarter पर कहां पर बंता है जड़ा मुझे type करके comment box में बताईएगा तो तेरा जो intangible cultural heritage हैं जिने हम चुह नहीं सकते केवल feel कर सकते हैं तो जैसे कहीं पर अगर राम लीला चल रही हो option number five यहां पर point number five देखिएगा कहीं पर अगर stage पर राम लीला चल रही हो तो क्या आप राम लीला को भगवान राम सीता को नहीं क्या आप राम लीला के मंचन को छूगर देख सकते हैं नहीं राम लीला का योगर मंचन हो रहा है तो उसको feel किया सकता है उसे मुठा के टश करने लग जाए मेरी बात समझ में आ रही है इंटेंजिविल कुल्चिरल हेरिटेज कालबेलिया निर्त की बात करते हैं यह फोक्स सॉंग्स हैं और डांस होते हैं जो की राजिस्थान में होता है तो डांस को देखा जा सकता है फील किया सकता है अनन्द पराप्त किया सकता है लेकिन उसे चुआ नहीं जा सकता राजिस्थान की बात कर लेते हैं तो राजिस्थ आवा रम्मन की बात करते हैं ये भी theater rituals हैं जो कि गड़वाल हमालाय में जो लोग हैं वहां के रहने वाले जो लोग हैं इसको वहां पर आयोजित करते हैं इसके इलावा traditional brass and copper craft ये पंजाब में होता है अब दिखिए वैसे तो इनको छू कर देखा जा सकता है लेकिन इनकी जो कला है इनकी जो art है इनके पास जो skills है उनको रहिच हुआ जा सकता तो पारंपर एक पीतल और तामा शिर्फ जो पंजाब में है जिन लोगों के पास ये कला है उसको इसमें सामिल किया गया है इसके लावा च्छाव निरत है इसको भी छूकर नहीं देखा जा सकता है होने वाली चीज है इसे कोई टच नहीं कर सकता तो ये भी है नवरोज के अगर आम लोग बात करते हैं तो सभी जानते कि ये इरानियन न्यूयर फैस्टिवल है यानि कि फार्सी लोगों का जो नवर्स का उत्सव होता है वो नवरोज होता है आपने इतिहास में भी इसके बारे में पड़ा होगा कि और अंगजेव नाम का जो मुगल स्टासक था उन्होंने फार्सियों के नवर्स सेलिब्रेशन नवरोज पर प्रतिबंद लगा दिया था और सबसे लेटेस्ट है आपका कुंभ मेला कुंभ मेले की बात करते हैं तो भरत के चार स्थानों पर कु उज्येन और हरिद्वार ये चार आपके क्या है जहां पर कुंभ मेला आयजित आपका होता है ये यहां पर मौजूद है उज्येन आपका शिप्रा रिवर के किनारे है नासिक आपका गोदवरी रिवर की किनारे है अलहाबाद आपका गंगा यमना और सरस्थी नदी के तो कुम्हमेले को इसमें आजित क्या अब दिखे कुम्हमेला एक जगह पर लगता है लेकिन कुम्हमेला कोई वस्तू नहीं है जिसे हम टच करकर देखें तो यह इंटेंजिबिल हो जाएगा मेरी बात समझ में आ रही हो तो एक बार यस लिख कर बता दीजिए का यहां तक सा आपरेल को आपका विश्य धरोहर दिवस था भारत में कुल कितनी विश्य धरोहरे हैं जो कि यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेस साइट में सामिल है तो 38 है यह मैं आपको कई बार बता चुका हूँ लगातार बचा चुका हूँ जल्द इस मुझे टाइप करके थीम भी बता आनांस किया गया था तो इस औरगनाजीशन का जो हीड़ कवाटर बंता है वो फ्रांस की कापिटर पैरिस में आपका बंता है जबकी इसके लिए जो बात हुई थी और इसकी इस्थापरा जो हुई थी वह वाटसा पोलेंड में हुई थी जैनेवा स्वी ब्स के हैड कोटर आपके मौझूद है एक तो वर्ल बैंक और दूसरा आई एम एफ याद रिखेगा आगे बात करते हैं और वाशंगंगंटन डी सी अमेरिका की राजधानी भी बनती है अमेरिका में राजजों की कुल संख्या पचास बनती है जबकि वाशंगंटन डी सी पोटो अरजन मुंडा जी जो आपके ट्राइवल अफेर्ट्स मिनिस्टर है यानि की आदिवासी मामलों के मंत्राले हैं पहला सिंग पटेल आपके कल्चरल मिनिस्टर हैं संस्कृति मंत्री हैं और डॉक्टर हर्षवर्धन जो की आपके हेल्थ मिनिस्टर है अगर हम कोविड-19 क की बात करें तो यह एक रोग है एक महामारी है और इस महामारी को दूर करने के लिए हेल्थ मिनिस्टर को ही यहां पर ना होगा क्योंकि वही इन सारे मुद्दों पर बात कर सकते हैं तो इन्हों ने ही इसकी अधक्ष्टा की थी अगला प्रिस्टम निकित में से कौन सा रा इसके लावा बहुत सारे मजदूर भी है बहुत सारे ऐसे लोग भी है जो कि प्रतिद मजदूरी करके ही पैसा कमाते थे तो ऐसे समय में लोग को यहां पर जो फूड ग्रैन से इसकी काफी जरूफ है तो किस राज ने एक दिन में सबसे ज्यादा लोगों तक जो खाध्या यहाँ पर क्या बनती है आपकी गवर्नर बनती है याद रखेगा यहाँ पर दो डिप्टी चीफ इनिस्टर भी है दिनेश शर्मा जी और केसब परशाद मौर्या जी उत्रप्रदेश की राजधानी लखनो जबकि यहाँ का उच्छ नियाल है अलहबाद या प्रयाग राज म आपका मौझूद है याद रखेगा एक्जाम के पॉइंट आ व्यू से मद्प्रदेश के चीफ इनिस्टर आपके बनते हैं कौन उधास ठाकरे साहब भगत सिंग खोश्यारी जी यहाँ के क्या बनते हैं आपके गवर्नर बनते हैं मद्प्रदेश के चीफ इनिस्टर वरत चेकता नहीं है अगला प्रिस्टर आर्वियाई अन्नाउंस इस हाव मच बूस्टर पैकेस फॉर स्मॉल और मीडियम साइज इंडस्ट्री कुश्चन को एक बार ध्यान से हिंदी में पढ़िए कुश्चन यह कह रहा है कि आर्वियाई छोटे और मध्यमाकार के उद्योग है कम से कम आई इसके लिए बूस्टर पैकेस की घोश्चना की है उस बूस्टर पैकेस का जो अमाउन बनता है वो कितना बनता है पच्चेस हजार करोड थी से आर करोड पच्पन हजार करोड चाले से आर करोड यह मैं से कोई नहीं आर्वियाई की बात करते हैं 1937 तक कुलकाता में मौझूद था और 1937 के बाद इसका हैटकोटर मुंबई पहुंचा जबकि एक जनवरी 1949 को आरगे नैसनलाइज हुआ था आरगे के वर्तमान गवर्नर बनते हैं शक्तिकांत दासची जबकि आरगे के पहले सर जबस्मीट क्या मुझे कोई यह टाइप करके बता सकता है ठार नhernस. और cela यह यूं कहूं कि Dr. Manmohan Singh RBI के कौन से governor थे, कौन से number के governor थे दो question में आप सभी की तरफ उच्छालता हूँ, देखते हैं कितने लोग इसका answer, सही जवाब मुझे comment box में करके देते हैं ज्यादा परिशान होने के जरूत नहीं है, जो लोग one answer कर रहे हैं क्योंकि यहाँ पर कहीं भी सही जवाब नहीं लेखा है, amount note कर लीजिए पचास हजार करोड का booster package announce हुआ है, कितने हजार करोड, पचास हजार करोड RBI के बारे में सारी बातें हाँ पर हो चुकी है, अगला प्रिशने, home delivery के लिए किस राज सरकार ने सीघाट website launch की है, which state government launches सीघाट website for home delivery, हम सभी अपने घरों में lockdown हैं, हम सभी अपने घरों में isolate हैं, अपने घरों में रह रहे हैं, बाहर ना निकलने को बोला गया है, क्योंकि जान है, तो जहान है, तो इसी के तहट फल सब्जियां घर घर तक पहुंचाने के लिए website यहां पार launch की गई है, इस website को launch किसने क्या है, अम लोग तक घरों में जरूरी सामान है वो आपका पहुंचता रहे साजा होती है जारखंड राज से भी सीमा साजा होती है लेकिन बिहार से यहां पर कोई भी सीमा साजा नहीं होती चतीजगड की चतीजगड राज के तौर पर एक नौंबर सन 2000 को अस्तित्व में आया इसके अलावा रायपूर यहां पर राजधानी बनती है नया रायपूर भी है और वहाँ पर सौमी विवेकनन्द इंटरनेसल एरपूर्ट भी आपका मौजूद है यहां पर डिश्टिक्स की संक्या जिलों की संक्या 27 है गवर्नर यहां की बनती है अ जो राज की पक्षी है वो है हिल मैना और राज की वरक्षे साल नाम का वरक्षी याद रखिएगा यहां पर कुछ प्रिशिद नैसल पार्क है जिनकी लिस्ट आपको यहां पर मैं दे रहा हूं जिससे आप लोग थोड़ा से इनको रिवीजन कर सकते हैं और इसको नोड कर सकते हैं अचन कमार वाल लाइफ सेंच्री यहीं पर मौजूद है इंद्रावती नैसल पार्ग कहीं पर मौजूद है कांगेड घा कहीं पर मौजूद है गुरु घासी दास संजय नैसलन पार्क एक और संजय नैसलन पार्क भी है भारत में अगर आप मुझे बता सकते तो टाइब करके बताए कि दूसरा संजय नैसलन पार्क भारत की किस राज में मौझूद है इसके लावा बर्नवा पारा वनजीव अभ्यारन भी आपका यहीं पर मौजुद है कुछ पिरमुक हैं सब रटने के जरूत नहीं होती लेकिन हां कुछ जरूरी है उनको यहां पर याद रखना काफी रहेगा आप सभी के लिए यहां पर आप एक तस्वीर देख रहे हैं यह तस्वीर है आरवी भुसकुटे की यह तस्वीर है आरवी लिए फ्रीडम फाइटर मौंटेनियर सिथार प्लेयर और जर्नलिस्ट या नन अब्दीस करेक्टांसे आप रबनता है फ्रीडम फाइटर इंडिया कुट मुविमेंट या कुट इंडिया मुविमेंट भारत छोड़ो अंदुलन उन्ने सो बयालेस में सुरू हुआ था गां कोई भी information देखते हैं जो की health से जुड़ी है किसी पर्टिक्लर रिसर्च से जुड़ी है तो वहाँ पर हम लोग कई बार ICMR यानि कि Indian Council of Medical Research का नाम कई बार देखते हैं इसका full firm Indian Council of Medical Research यानि की भारतिय आयुर विज्ञान अनुसंधान परिश्यद है ये वेक्सीन बनाने और कोरोना वाज से लड़ने के लिए, सरकार को यहां पर एडवाईस देने के लिए इस्थापना कब हुई थी? इसकी इस्थापना उए दिल्ली में मौझूद है, यह भी नोट कर लीजें, अगला प्रिस्मि विश्वानी दिवस, विश्वस्तर पर कब मनाया जाता है? वेन इस दी वर्ल्ड वोईज दे सेलिब्रेटेड ग्लोबल यह उप्शिन्स आप सभी के सामने यहाँ पर बनते हैं 16 अपरेल, 18 अपरेल, 15 अपरेल, 17 अपरेल, वर्ल्ड वोईज दे आपका मना जाता है 16 अपरेल के दिन वर्ल्ड होमेपैथी डे, 13 अपरेल को जलियवाला बाग नरसंगार की बरसी होती है जलियवाला बाग नरसंगार 1919 में हुआ था, अमरेसर पंजाब में, वर्ल्ड हरीटेज डे, 18 अपरेल कल ही आपका हुआ है, कितनी साइट्स हैं, 38 साइट्स हैं उम्मीद है दोस्तों और यहां साथियों, यहां तक सारा सेशन आपको पसंद आया होगा, तो एक बार यस लिकर मुझे बता दीजेगा, और देखो मेरे इस एफ़र्ड के लिए एक बार लाइक जरूर कर देना, बहुत सारे स्टोड ने बोला था कि कुछ latest index की रिपोर्ट ले आईए सर, तो अभी क्या है कि इस सेशन में ज्यादा कुछ तो नहीं लेकर मैंने latest जीतने भी brand ambassadors की list है, updated list है, वो मैं आपके लिए लेकर आया हूँ, इसको हम लोग आज discuss करेंगे, ठीक है, और भी जो दूसरी important information उनको भी हम लोग सारा साहां पर add करते रहेंगे, अलग कि आपकी GK पर भी पूरा ध्यान दिया जाता है, जो कि general awareness के लिए जरूरी बनती है, तो complete knowledge और 360 degree जो knowledge है, वो आपको इस session से मिलेगी, कितनी लोग इस बात से सहमेत है, मुझे yes लेकर जरूर बताएं, सबसे पहले बात कर लेते है, IDFC First Bank की, IDFC First Bank के brand ambassador जो है, वर्थमान में वो अमिताब बच्चन जी है, बिग भी, अमिताब बच्चन जी, इनका समन्द अलाबाद सहर से ही है, और पिर सिद्ध जो आपके, इनके पिताजी का जो नाम था, हरिवन सराय बच्चन जी, इनके पिताजी थे, एक famous writer रहे है, पिमा कंपनी की बात करते हैं, यह मैंने तरह की खलवली मच जाती है, तो Realme Smartphone के Brand Ambassador वर्तमान में कौन है, सल्मान खान यहां पर बनते हैं, टाटा पावर्स की बात करते हैं, तो टाटा पावर्स ने जो आपके किर्केटर है, नाम है श्रादूल ठाकॉर, उनको as a Brand Ambassador न्यूक्त किया हुआ है हाली में, टोक्यो उलम गेम्स होने वाले थे, लेकिन कुर्णा वहां महामारी को देखते हुए, अप टोक्यो उलम्पिक गेम्स 2021 में होँगे, तो इंडियन ओलमिक, सुरी, इंटर्नेशनल ओलमिक Association के द्वारा International Olympic Association के द्वारा भारती टीम के Goodwill Ambassador के तोर पर सौरो गांगली को invite किया गया है तो ये भी important यहां पर रखिएगा important बनेगा भारती करके टीम के पूर कप्तान रहे हैं दादा के नाम से विख्यात है और इनको Prince of Kolkata भी जाता है चलिए Washington apples यह apples का एक brand है Washington apples के brand ambassador के तोर पर दिसा पतानी जो की actress है और इसके लावा famous chef Sanjeev Kapoor को यहां पर brand ambassador के तोर पर न्यूक्त किया गया है आगे इस list में और बात करते हैं तो नाडा का नम आप सभी ने सुना होगा यानि कि national anti-doping agency उसके जो brand ambassador है वह है सुनिल City यह agency क्या काम करती है जो आपके doping वाले charges होते हैं उनका यहां पर पता लगाती है इस agency का मुख काम यही है कि भारती क्लारी किसी भी तरह से जो पृतिवंदित दवाएं हैं जो उनकी सकती बढ़ा सकती है खेल के मैदान में उनको दूसरों से बहतर कराने के लिए मदद कर सकती है या बहतर यहां पर उनको एनरजी दे सकती है तो anti-doping agency है यानि कि ऐसी चीजों पर रोक लगाने के लिए कराने के लिए खिलारियों को इस दायरे में रखने के लिए नाड़ा की स्थापना आपकी की गए थी तो नाड़ा के की बात करते हैं यह एक brand है कपड़ों का एक brand है और fashion designing एक brand है जिसमें बहुत सारे चीजें आपकी आती है अलग-अलग तरह के कपड़े हैं और दूसरे जो आपके products हैं grooming products हैं वह आपकी बनाती है इसके हरवजन सिंग जाने माने भारती किरके टीम के गेंबाज रहे हैं इनको brand बैस्डे यहाँ पर नूप किया है गाटो रेड नाम के organization ने हीमादा जो की एक जाने माने sprinter है एक धावक है उनको brand बैस्डे बनाया है उनके लिए यहाँ पर brand बैस्डे यहाँ पर नुप्त किया गया है भारत पर जो की एक आपका payment application है उसके लिए सल्मान खान को brand बैस्डे यहाँ पर नुप्त किया गया है तो करीब यहाँ पर 15-16 brand बैस्डे मैंने भी यहाँ पर बता दिये हैं इसके लाब अब कुछ अपडेशन अभी बाकी है उसको भी मैं वहाँ पर प्रपेर कर रहा हूँ तो कल भी कुछ important brand ambassador को हम लोग यहाँ पर discuss करेंगे आज के brand ambassador को कल revise करेंगे और कुछ updated brand ambassador को भी कल हम लोग discuss करेंगे यहाँ तक सारी बाते समझ में आए हो session पसंद आता चल रहा हो तो एक बा लंबी क्लास हमारी रहती है लेकिन इस क्लास में complete information आपको मिलती है revision मिलता है तो फरवरी मंत की important news को यहाँ पर revise करना बंता है तैयार हो जाईए answer करने के लिए इस recap session में अगर मैं आप से कहता हूं कि what is the name of the third corporate passenger train of India भारत की तीसरी corporate याति train का नाम क्या है यह one liner है और इसका महाकाल express क्या बनता है कासी महाकाल express हम लोग revision कर रहे है इसलिए जल्दी जल्दी में इसको हम लोग discuss करेंगे बस आपको याद दिलाना इस revision session का Kambala which was in news recently is a traditional sport of which state kambala hali में खबरों में था तो यह जो पारंपरे खेल है किस में खेला जैता है toavia करनाटे का राज में खेला जाता है जबकि जल्ली-कट्टू नाम का जो पारंपरे खेल है वो आपका Tamil Nadu में खेला जाता है हाली में किस ने Big Boss 13 के वेजेता का खिताब अपने नाम किया Recently who has won the title of Big Boss 13 winner करेक्ट नांसर आपर बनता है शिद्धार्ट शुकला Second position पर कौन रहे तो जरा मुझे type करके बताईएगा अगला परिशने यस भारती पुरुसकार किस राज और संग राज छेतर का सर्वुच नागरिक्स पुरुसकार आपका बनता है तो करेक्ट नांसर बनता है उत्तर प्रदेश हाली में इसका नाम भी चेंज कर दिया गया है बात की पहली इंटर सीटी इलेक्टर की बस सर्वे से जो की एक सेहर से दूसरे सेहर तक आपकी जाती है किस देशने हाली में COVID-19 संकमेत रोगियों के ELAS के लिए एक recovery plasma विकेसित किया है which country has recently developed a recovery plasma to treat COVID-19 infected patient तो चाइना भाईया तुम बनाओ भी तुम्ही कोरोना वारस और तुम्हीं हर चीज़ का solution भी ढूनते चलो अच्छा है अगला प्रिशन अर्बी आई जल्द ही अपना विती वर्स क्या अपनाने वाला है what is RBI going to adopt in its financial year soon करेक्ट आंसर बनता है अप्रेल से लेकर मार्च यानि कि एक अप्रेल से लेकर 31 मार्च ये financial year RBI अपनाने वाला है क्या आप मुझे बता सकते हैं कि वर्तमान में RBI का financial year आपका क्या चल रहा है या इससे पहले जो आपका financial year चलता है वो क्या चलता है राश्टी समुद्री विरासत परिशत किस राजी में इस्थापित किया जाना है national maritime heritage complex is to be set up in which state करेक्ट आंसर आप रवनता है इन में से कोई नहीं क्योंकि करेक्ट आंसर यहां पर जो बनेगा वो आपका जो बनने वाला है राजी कि अगर हम लोग बात करते हैं यहां पर आइधिंक यह आपका न्यू डेली में बनेगा मैं इसका आंसर यहां पर skip कर चुका हूं मेरे दमाग से skip हो रहा है एक बार आप लोग मुझे comment box में लिखकर बताईएगा अगर नहीं है तो इसके बाद comment box में आप लोग type करके मुझे इसका आंसर बता दीजेगा अच्छा यहां पर हमारे पास explanation है तो अब बिलकुल है इसको यहां पर सापित करने की जो बात यहां पर की गई है वो गुजरात में की गई है अपडेट कर लीजे मुझे दमाग में आ नहीं रहा था तो भारत और पुर्टगाल दोनों ने एक MOU साइन किया है Memorandum of Understanding साइन किया है जिसके तहत गुजरात के लोथल नाम की जगह पर एक National Maritime Heritage Complex आपका विकिसित किया जाएगा इसके लावा दोनों कंट्रीज के बीच में 14 दूसरे agreements भी आपके हुए थे याद भारत में अनुशंधान जहाजों का निर्मार करने वाली पहली और एक मात निजी फर्म कौन सी है विच इस फर्स्ट और प्राइवेट फर्म टू बिल्ट रिसर्च शिप इन इंडिया तो टीटागर वेगन वेगन लिमिटेड ये कलौती ऐसी प्राइवेट फर्म है जो क भारत में जो रिसर्च वाले जहाज होते हैं रिसर्च सिप्स होते हैं उनका निर्मार ये करती है याद रखेगा टीटन वेगन लिमिटेड ये चेन नहीं में स्थित नेशन इंसिटीट ऑफ ओपन टेकनोलोजी के लिए दूसरा तर्टी अनसंदान पोत्र सागर अनुवे के टैक्से महाँ पर हटा दिया है भारत और विश्य बैंक ने अटल भूजल योजना के लिए कितने रिल समझापते पर हस्ताशर किये थे यानि कि वर्ल्ड बैंक भारत को कितने अमाउंट का कितने मिलियन युएस डॉलर के हाँ पर लोन देगा अटल भूजल योजना के तो इसमें से भी कोई भी अमाउंट जो है वो सही नहीं है क्योंकि करेक्ट आंसर जो इसका बनता है चार सो पचास मिलियन युएस डॉलर का करार हुआ है भारत सरकार के बीच में और वर्ल्ड बैंक के बीच में अटल भूजल योजना के लिए याद रखेगा इस प्रोज जाएगा इसके लावा इस प्रोग्राम को और तीस अलगलग जिलों में चलाए जाएगा इस योजना को लागू कराने का जो जिम्मा है वो मिनिस्ट्रिय अब जल सकती का है और गजंदर शिंग शेखावत जी हमारे जल सकती मिनिस्टर बनते हैं और यह केंद सरकार की दोर के दुरान उन्हों ने अपने म्यामार के समकष जो वहां के नेवी चीफ है उनके साथ उन्हों ने विचार विमर्स भी वहां पर किया था इसके अलावा और अगर मैं आपसे बात करता हूं म्यामार में तो आपको यह याद रख रहे हैं कि एक वहां पर बंदरगाह का निर किया था सिटिवे पोर्ट का वहां पर निर्मार किया था म्यामार की बात करते हैं तो नेई पीडा यहां की राजधानी बनती है और क्यात यहां की करेंसी का नाम बनता है किस राजसरकार ने गोशना की है कि वह उलम्पिक खेलों में श्रौन पदक विजेताओं को छे का जो इनाम है वो दिया जाएगा इसका अनौंस्में हराना राज में किया गया था हराना राज ने ये भी कहा था कि जो भी खिलारी ओलम्पिक गेम्स दोजार बीज जो की टोकियो में होने वाले थे उसमें पार्टिसिपेट करेगा तो उसे पंदरा लाक रुपए प्रती सरकार ने खिलाडियों के लिए पैंशन प्रणाली की भी गोश्चना की है क्योंकि एक समय के बाद खिलाडी क्या होते हैं खेल से दूर हो जाते हैं उनकी बॉड़ी उनकी खेल के लिए फिट नहीं रहती तो ऐसी कंडिशन में उनके पास आर्थिक्स परिसानिया आपकी आ सम्मंदित हैं या होकी खेल से सम्मंदित हैं या फिर निसान बाजी से सम्मंदित हैं यह सभी खिलाडी हर्याना राजिसे ही सम्मंदित हैं आप एक जगे लिस्ट बनाई है क्योंकि हर्याना और पंजाब से ही मुक्ता आपके खिलाडी भारत में होते हैं तो यहां तक सारी बाते क्लियर हो चुकी हैं आप सभी के साथ तो उमीद है कल आप सभी ने काफी सही यहां पर प्रसिन को आंसर किये थे परजी सहर की बात करते हैं किस नदी किनारे मौजुद है सब ने इसका आंसर किया था इसके लबाब पाटिल पुत्र स्पोर्ट कॉंपलेक्स और महला कब सब्सक्राइब करने हैं तो इनका आंसर मैं आपको कल दिखाऊंगा आज समय की कमी के चलते इस सेशन को आम लोग यहीं पर वाइंड आप करने वाले हैं जाते याद दिला दूँ और बता दूँ कि अंगित गुप्ता जी के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए नोटिफिकेशन बैल को अन कीजिए आल पर सेलेट कीजिए ताकि सभी वीडियो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिले फेजू पेज का नाम है जी के वेदा से इसको लाइक कीजिए टेलिग्राम चनल का नाम है अंकित गुप्ता जी के सभी की जो लिंक हैं आपको कॉमेंट